हेलो भविष्य के अधिकारियों, कैसे हैं आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई अच्छी चल रही होगी, अधिकारी बनने का प्रयास आपका जारी होगा और आपके इस प्रयास को थोड़ा सा एनहांस करने के लिए, थोड़ा सा बढ़ाने के लिए अपने चैनल के माध्यम से मैं राकेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं। हम लोग आजकल अध्ययन कर रहे हैं सामान्य अध्ययन का, यानी जीएस का, जिसमें से आजकल पढ़ रहे हैं भूगोल, भूगोल में पढ़ रहे हैं भूआकृति विज्ञान यानी जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी की बात करें, पिछली कक्षाओं में हमने कई सारी चीज़ों को सीखा था, पढ़ा था, समझा था, उसके क्वेश्चन हल किए थे और आप लोग का रिस्पांस बहुत अच्छा रहा उन चीज़ों में। बहुत कहने का मतलब क्वेश्चन के आपके जो प्रतिक्रिया रही उसको देखकर ये लगता है आप लोगों ने जिम्मेदारी से पढ़ा है, मतलब विश्वास के साथ पढ़ा है और चीज़ों को सही कर पा रहे हैं। आज एक नए टॉपिक के साथ आप लोग के बीच में हाजिर हूँ। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ROCKS के बारे में, चट्टान के बारे में। अब देखिए, चट्टान बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, खासकर हम बात करें लोक सेवा आयोग यानी PCS की परीक्षाओं के लिए। अब PCS से संबंधित केवल PCS नहीं है, लोक सेवा आयोग द्वारा जितनी भी परीक्षाएं होती हैं, जैसे कि अभी अगर हम बात करें यूपीपीएससी की, इसी प्रकार से किसी भी PCS की बात करें, एमपी का हो गया, बिहार का हो गया, राजस्थान की बात कर लें, आरएस, इसके बाद उत्तराखंड की बात करें, झारखंड की बात करें, सब में ये जो ROCKS टॉपिक है, शायद ही ऐसा कोई एग्जाम जाता होगा जिसमें से इससे क्वेश्चन न बने। बेहतरीन क्वेश्चन बनते हैं। और आजकल हम लोग बेसिक तरीके से फोकस किए RO ARO को भी, तो RO ARO जो कि लोक सेवा आयोग भी करवाता है, यही करवाता है, इसलिए ये महत्वपूर्ण होगा। ठीक, चलिए हम शुरुआत करते हैं चैप्टर की, डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। कंसंट्रेशन बना के जुड़े रहिए, समझते रहिए। और हाँ, आप लोगों से एक बात कहना है, पर बार बार कहना हमें सही नहीं लगता, इसलिए आप समझ लीजिए, वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करिए, अपने लोगों तक पहुंचाते रहिए, इसको लाइक कर दिया करिए। कंटेंट अगर आपको बढ़िया लग रहा है तो ठीक, नहीं नहीं बढ़िया लग रहा तो फिर कोई बात ही नहीं, उसमें आ, करने की कोई बात ही नहीं होती है। चलिए हम चट्टान के डेफिनेशन से पढ़ते हैं। इसे क्या कहेंगे? ROCKS इंग्लिश में कहते हैं। भूपटल पर पाए जाने वाले समस्त पदार्थ जो धातुएं नहीं, यानी जितने भी नॉन मेटल पदार्थ हैं, कहने का मतलब भूपटल पर पाए जाने वाले वे पदार्थ जो धातुएं नहीं, यानी धातुओं को अगर छोड़ दिया जाए, अगर धातुओं को छोड़ दिया जाए तो जितने भी मटेरियल मिलते हैं वो चाहे मुलायम हो चाहे कठोर हो, ये सब क्या कहलाती हैं? ये सब कहलाती हैं चट्टान यानी ROCKS. बात समझ गए होंगे। कहने का मतलब धरातल पर मिलने वाले जितने भी मटेरियल हैं, धातुओं को छोड़ दिया जाए, यानी जितने भी अधातुएं कह सकते हैं, वो चाहे सॉफ्ट हो चाहे हार्ड हो, वो क्या कहलाएंगे? ROCKS. ठीक, इसके नवीन परिभाषा भी आपके सामने है जो आधुनिक रूप में यूज की जा रही है ज्यादातर। दो या दो से अधिक खनिजों के, दो या दो से अधिक खनिजों के निश्चित अनुपात में संयोग से निर्मित पदार्थ चट्टान कहलाती है। ये सबसे आधुनिक परिभाषा है, कह सकते हैं मोस्ट रिसेंट है और साइंटिफिक भी। ठीक है, समझिएगा ध्यान से। यहाँ पे बात की गई किसकी? खनिजों की। यहाँ पे खनिजों की बात की गई है तो खनिजों के बारे में पढ़ना आवश्यक हो जाता है।
minerals क्या होते हैं इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। पहले इसके जो बेसिक इंट्रोडक्शन हम लेने चल रहे हैं उसके बारे में सब, ठीक। कहने का मतलब दो या दो से अधिक प्रकार के खनिजों का एक निश्चित अनुपात में जो संयोग होता है, जो कॉम्बिनेशन होता है, वही क्या कहलाता है? ROCKS. ठीक, उनका कंपोजिशन एक निश्चित अनुपात में होता है, एक निश्चित रेशियो में होता है। आगे देखते हैं। देखिए अगर ROCKS की हम बात करें, थोड़ी सी चीजें आपको जाननी पड़ेंगी। यहाँ पे हमने बात किया था खनिजों की, किसकी बात किया था? खनिजों की, minerals. अभी हमने कुछ पढ़ा नहीं, बस थोड़ा सा चर्चा की है। ROCKS का नाम लेते ही आपके दिमाग में ये आता रहा होगा, इसके पहले ROCKS की बात हो रही तो वो हार्ड मटेरियल होगा, पर आप ध्यान से निकाल दीजिए, ROCKS की बात करें वह हार्ड भी हो सकता है, हार्ड भी हो सकता है और सॉफ्ट भी हो सकता है, मुलायम भी हो सकता है। ठीक, यानी वो चाहे मुलायम होगा और चाहे कठोर होगा, दोनों भी क्या कहलाएगा? चट्टान। आधुनिक परिभाषा को देखें तो दो खनिजों, दो या दो से अधिक खनिजों का एक निश्चित अनुपात में जो संयोग होगा, जो कॉम्बिनेशन होगा, उसी को क्या कहेंगे? ROCKS. ठीक है, एक क्वेश्चन आपको यहाँ से बता देते हैं, ये ROCKS की जो चट्टानें होती हैं इनके हार्डनेस को मापते हैं किससे? मोहो स्केल से। आप याद रखिएगा, मोहो स्केल से, मोहो स्केल यानी किसी भी चट्टान की हार्डनेस अगर मापनी हो, हार्डनेस मापनी हो, उसे मापने के लिए क्या करते हैं? मोहो स्केल का प्रयोग करते हैं। एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है, ठीक, उसका प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर इसका पैमाना क्या है? एक से लेकर आगे कहाँ तक है, ठीक, किसका कम होगा किसका ज्यादा होगा, इसके बारे में चर्चा हम आगे करने वाले हैं। पहले इस चीज को समझ लेते हैं। हम यहाँ पर बात किए थे हमने minerals का। Minerals की बात करें, एक साइंटिस्ट रहे डब्ल्यू जी टिरेल। कौन रहे? टिरेल। ये इन्होंने बहुत अध्ययन किया था ROCKS के बारे में, minerals के बारे में। उन्होंने बताया था कि धरातल पर 2000 से ज्यादा प्रकार के minerals मिलते हैं। कितना? 2000 से ज्यादा प्रकार के minerals मिलते हैं। और लेकिन अगर हम चट्टानों की बात करें जो भूपटल पर मिलते हैं, इनमें देखा जाए 6 से 8 प्रकार ही महत्वपूर्ण होता है। यानी जो ज्यादा से ज्यादा मटेरियल बना हुआ है, जो ज्यादा से ज्यादा पदार्थ बने हुए हैं, वो 6 से 8 प्रकार के मटेरियल के ही बने हुए हैं, 6 से 8 प्रकार के मिनरल के ही बने हुए हैं। हालांकि 2000 से ज्यादा, यहाँ पे एग्जैक्ट 2000 नहीं करें, 2000 से ज्यादा प्रकार के minerals मिलते हैं, जिसमें 6 से 8 प्रकार के मिनरल की अधिकता ज्यादा होती है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम चट्टानों का वर्गीकरण करें, क्लासिफिकेशन करें, तो चट्टानों को तीन प्रकार, तीन प्रकारों में बांटा गया है, तीन रूपों में बांट के हम अध्ययन करते हैं। खूब ध्यान से समझिएगा, आपका जो एग्जाम, किसी भी एग्जाम में आप अपीयर हो रहे हैं, क्वेश्चन बनने की प्रक्रिया यहीं से शुरू होती है।
ध्यान से एक एक पॉइंट को आप समझते जाइए, लिखते जाइए, रिवीजन करते जाइए। लिखेंगे फिर बाद में रिवीजन करेंगे, क्वेश्चन गलत नहीं होगा। मैं पूरे दावे के साथ कह रहा हूँ, इस टॉपिक से क्वेश्चन बनने ही बनने हैं और बनते हैं और आप गलत नहीं करेंगे, ये अच्छी तरीके से हम समझ रहे हैं इस बात को। क्यों? क्योंकि भरोसा है, हम बढ़िया से बताएंगे और ये बात का भरोसा भी है आप अच्छे से इसको पढ़ने वाले हैं। जो पहला प्रकार है उसे कहते हैं आग्नेय चट्टानें, IGNEOUS ROCKS. दूसरा अवसादी चट्टानें या परतदार चट्टानें कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं SEDIMENTARY ROCKS. ध्यान रखिएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों नामों को, ठीक। जो तीसरा प्रकार है और रूपांतरित प्रकार है, या इसे कहते हैं कायांतरित प्रकार, रूपांतरित या कायांतरित, और इंग्लिश में कहते हैं metamorphos rocks. आप समझिएगा, तीन प्रमुख प्रकारों का यहाँ पे वर्णन हो रहा है। पहला आग्नेय चट्टानें, दूसरा अवसादी चट्टानें और तीसरा रुपांतरित या कायांतरित चट्टानें। थोड़ी थोड़ी इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं कि आग्नेय कैसे बनती है, इसकी विशेषता क्या है, कैरेक्टरिस्टिक क्या है, अवसादी कैसे बनती है, इसकी विशेषता क्या है। इसके बाद हम पढ़ेंगे रूपांतरित या कायांतरित, इसकी विशेषता क्या है। नाम से ही समझिएगा, यहाँ पे आग्नेय की बात हो रही है। आग्नेय का मतलब यहाँ पे क्या है, अग्नि से। समझिएगा, यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं किसको, चट्टान को। अग्नि की बात हो रही, चट्टान अग्नि से संबंधित कैसे होगा, आप समझ रहे हैं। ज्वालामुखी की प्रक्रिया आप जानते हैं। ज्वालामुखी में क्या होता है, इन सब चीजों के बारे में आपने बेहतरीन तरीके से पीछे पढ़ा है, तो बहुत ज्यादा उधर नहीं जा रहे हैं, बस थोड़ा सा बता दे रहे हैं। आप जानते हैं धरातल पर यह ऊपरी भाग क्या है, लिथोस्फीयर होता है, लिथोस्फीयर, और नीचे क्या होता है, एस्थेनोस्फीयर, एस्थेनोस्फीयर। इसी एस्थेनोस्फीयर को मैग्मा चैम्बर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, मैग्मा चैम्बर। जब ज्वालामुखी की परिघटना होती है, ऐसी कंडीशन में यहाँ पर एस्थेनोस्फीयर में जो चट्टानें होती है वह ताप और दाब की अधिकता के कारण पिघली हुई अवस्था में पाई जाती है। और ये चट्टानें जो पिघली हुई अवस्था में पाई जाती है, किसी कारण बस लिथोस्फीयर कमजोर पड़ रहा है या यहाँ पे ऊर्जा की मात्रा ज्यादा हो जा रही है, तो लिथोस्फीयर को तोड़कर यह ऊपर निकल जाती है। ठीक, इसी घटना को हम कहते हैं ज्वालामुखी। अब ज्वालामुखी से जो चीजें निकल रही हैं, क्या निकलेगा, मैग्मा निकलेगा, राख निकलेगा, जलवाष्प निकलेगा, यही सारी चीजें निकलती हैं। अब आपको समझना है मैग्मा और लावा के बारे में। तो यहाँ से जो निकलने वाली जो मैग्मा होती है, क्या मैग्मा और लावा, यही जब धरातल पर आती है, धरातल पर आने के बाद क्या होगी, ठंडा होगी, ठंडा होगी, ठंडा होने के बाद क्या होगा, जम जाएगा, जमने के बाद चट्टानों का रूप बनेगा। और इस प्रकार की जो चट्टानें होंगी उसी को कहते हैं आग्नेय चट्टानें, IGNEOUS ROCKS. बात समझ रहे होंगे। कहने का मतलब ज्वालामुखी उद्गार के द्वारा जिस भी प्रकार की चट्टानें जो मिल रही हैं वो धरातल पर आने के बाद ठंडा होकर जमकर जो स्थिति बनाती है उसी को क्या कहते हैं, IGNEOUS ROCKS कहते हैं, आग्नेय चट्टानें कहते हैं। बात समझ गए होंगे। चलिए, मोटे तौर पर हम अवसादी को समझ लेते हैं। अवसादी क्या होगा? जब यही चट्टानें जो इग्नियस हैं, इस पर टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी यानी बाहर जितनी भी एक्टिविटी है उनकी वजह से ये जो चट्टान चूर्णों में बनता है, बनने के बाद डिपॉजिट होगा, परतदार चट्टानों के रूप में बन जाएगी, उसी को कहेंगे SEDIMENTARY ROCKS या परतदार चट्टानें। इसकी चर्चा हम आगे करने वाले हैं। पहले आग्नेय चट्टानों की विशेषताओं को हम देख लेते हैं। आइए, डेफिनेशन में हमने वही लिखा है जो अभी आपने पढ़ा। ज्वालामुखी उद्गार से निकलने वाले मैग्मा या लावा का धरातल पर जमकर ठंडा होने, ठोस होने के पश्चात आग्नेय शैलों का निर्माण होता है। भाई बात तो आपने यही पढ़ा है कि ज्वालामुखी उद्गार से जो लावा निकल रहा है, मैग्मा निकल रहा है, वो धरातल पर आएगा, जमेगा, ठंडा होगा और ठोस रूप धारण करेगा, उसी को क्या कहेंगे? आग्नेय चट्टान। इसकी विशेषताओं के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। क्या विशेषताएं हैं आग्नेय चट्टानों की, किसे आग्नेय चट्टानें कहेंगे? आग्नेय चट्टानों की जो सबसे प्रमुख विशेषता है इसे कहते हैं प्राइमरी ROCKS. क्या कहते हैं? प्राइमरी ROCKS. कहने का मतलब जो प्राइमरी ROCKS होता है इसे कहेंगे, हिंदी में कहते हैं क्या? प्राथमिक चट्टानें। प्राथमिक चट्टानें। यहाँ पे बात की जा रही है किसकी? प्राइमरी ROCKS की, प्राइमरी ROCKS की यानी प्राथमिक चट्टानों। ठीक, आग्नेय चट्टानों को पहला नाम क्या है? इसे कहते हैं प्राइमरी ROCKS या प्राथमिक चट्टानें या प्राथमिक शैलें। देखिए आप घबराइएगा नहीं, शैलें और चट्टानें एक ही बात होती है, एक दूसरे के पर्यायवाची। ठीक, इसके बाद ये जीवाश्म रहित होती है। ये जीवाश्म रहित होती है, कहने का मतलब इसमें जीवाश्म का अभाव होता है। किसमें? आग्नेय चट्टानों में। अब देखिए आप जब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखेंगे, प्रश्न ऐसे बन सकता है, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टानें जीवाश्म रहित होती हैं? आपके पास ऑप्शन दे दिया जाएगा, आग्नेय, अवसादी, रूपांतरित, कायांतरित। आप समझ रहे हैं ना किसमें जीवाश्म नहीं होगा। आप कॉमन सेंस लगाइएगा कि जो ज्वालामुखी से निकल रही है, यानी एस्थेनोस्फीयर से जो आ रही है, कहने का मतलब पिघली हुई अवस्था में उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, 1700 डिग्री के आसपास टेम्परेचर होता है। समझ सकते हैं इतना टेम्परेचर क्या है, बहुत ज्यादा है। अब इतना ज्यादा तापमान पर पिघली हुई जब चट्टानें ऊपर आएंगी तो उसमें जीवाश्म कहाँ मिलेगा? जीवाश्म नहीं मिलेगा। और वहां पर जब जमेगी तो जमने के बाद क्या हो जाएगा? ठोस रूप धारण कर लेगा, तो उसमें जीवाश्म का अभाव होगा। अब जीवाश्म का अभाव होगा तो जीवाश्म आता कहाँ से है, किस जगह पर मिलेगा, किस प्रकार की ROCKS मिलेगा, आगे हम इसमें बात करने वाले हैं। पहले हमें यह समझना है कि ये ROCKS जो है प्राइमरी ROCKS है, इसमें जीवाश्म का अभाव होता है। ठीक, इन चट्टानों में परतें नहीं पाई जाती, यह स्ट्रेटिफाइड नहीं होती। परतें सिर्फ पाई जाती किसमें? परतें की अगर हम बात करें वो अवसादी में पाई जाती है। अवसादी चट्टानें उसे कहते हैं या परतदार चट्टानें, उसका नाम ही है SEDIMENTARY ROCKS का। क्यों होता है और कैसे होता है आगे हम चर्चा करने वाले हैं। आप आग्नेय के बारे में जानिएगा कि यहाँ पे परतें नहीं पाई जाती, यानी परतों का इसमें अभाव होता है। बात क्लियर है? आगे देखते हैं। ये रवेदार, कठोर प्रकृति की अप्रवेश चट्टानें होते हैं। देखिए ये वाला पॉइंट ज्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए, कैसे महत्वपूर्ण है, कई कारणों से समझते हैं। ये रवेदार हैं, कठोर प्रकृति की हैं, अप्रवेश चट्टानें होती हैं। देखिए रवेदार की अगर हम बात करें तो रवेदार जो बनता है ये दो प्रकार का बनता है। रवेदार दो प्रकार से बनता है। क्योंकि धरातल के नीचे से जो आने वाली ज्वालामुखी की क्रिया से जो मैग्मा निक्षेपित हो रहा, उसी से इस प्रकार की चट्टानें बन रही। प्राथमिक चट्टानों का निर्माण इसी प्रकार से। अब यहाँ पर जब इस स्थिति से आ रही, ऐसी कंडीशन में दो प्रकार की चट्टानें बनती हैं, जो आग्नेय भी बनती हैं और दो प्रकार से बनती हैं। कैसे बनती हैं? पहला जो पॉइंट होता है, कहने का मतलब जो मैग्मा निकली है, निकलने के बाद धरातल पर पहुंचकर जमी है, उसकी स्थिति दूसरी होगी। और जो मैग्मा धरातल के नीचे से आ रही थी और सतह तक नहीं पहुँचे, बीच में ही ठंडी हो गई, जम गई, ऐसे में उसकी संरचना वो भी आग्नेय चट्टान होगी, लेकिन उसकी संरचना दूसरी होगी। कहने का मतलब वो जो रवेदार होगा, एक बारीक होगा और एक बड़ा होगा। कैसे होगा अभी हम बात कर रहे हैं इसके बारे में। देखिए देखिए रवेदार की बात तो हो गई, ये कठोर प्रकृति की होगी, बिल्कुल हार्ड होगी। इसके बाद ये सबसे महत्वपूर्ण है कि ये अप्रवेश चट्टानें होती है। कहने का मतलब इनके क्रिस्टल जो है कण इतने पास पास होते हैं, ये अप्रवेश होती है। कहने का मतलब इतने आसानी से इसमें जल प्रवेश नहीं कर सकता। यानी जैसे कोई IGNEOUS ROCKS है, इसमें अगर जल को रोका जाए तो आसानी से रिसेगा नहीं। कहने का मतलब इसकी पारगम्यता या संरंध्रता कह सकते हैं, यानी पोरोसिटी बहुत ही कम होती है, होती है बहुत ही कम मात्रा में होती है। कहने का मतलब इस चट्टान से जल रिश्ता नहीं है, बहुत कम रिश्ता है, यानी प्रवेश कम करता है नीचे तक। बात क्लियर है? चलिए, यानी संरंध्रता या पारगम्यता कम होती है अतः जल का रिसाव कम होता है। ध्यान दीजिएगा, अभी रवेदार के बारे में हम आगे भी बता रहे हैं आपको। देखिए, जब लावा धरातल के नीचे, नोट में लिखा हमने वही चीज, जब लावा धरातल के नीचे ठंडा होता है तो बड़े रवों का निर्माण होता है, बड़े रवों वाली आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। और जब यही लावा धरातल के ऊपर आकर जमता है तो क्या बारीक कण बनते हैं। क्या होता है? बारीक कण बनते हैं, यानी बारीक कण वाली आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। बात हमारी शायद आप समझ गए। गुड़ को पकते देखा है आप लोगों ने? आई थिंक देखा ही होगा। देखा होगा तो आप जान ही रहे होंगे कि जब टेम्परेचर ज्यादा होता है, गुड़ जब उतारा जाता है ना, उसकी क्रिस्टल को तोड़ने के लिए क्या करते हैं, उसको मथा जाता है। सेम यही प्रक्रिया होती है यहाँ पर। यहाँ पर अगर लावा जो निकल रहा है धरातल से, किसी कारणवश अगर हम देखें, किसी कारणवश ये धरातल के नीचे ही रह गया, बड़े बड़े स्थल रूप बनते हैं। आगे हम ज्वालामुखी स्थल रूप पढ़ेंगे तो उसमें पढ़ेंगे स्टैग बनता है, डाइक बनता है, ठीक है, क्या बहुत सारे लोपोलिथ, लेकोलिथ, फैकोलिथ, बहुत सारे स्थल रूप बनते हैं। कहने का मतलब वो धरातल से मैग्मा जो निकला नीचे ही अंदर ही निक्षेपित हो गया, ठंडा हो गया, और वो जो स्थल रूप बना, ऐसी कंडीशन में बड़े कड़ों वाले रवेदार चट्टान बनी। लेकिन जो सतह पर आ गई, सतह पर आएगी, सतह पर आने के बाद क्या होगा, वो तेजी से ठंडा होगी और तेजी से ठंडा होने की वजह से क्या होगी, बारीक रवेदार कण बनते हैं। नीचे क्या होगा, धीरे धीरे ठंडा होगा। बात क्लियर है? चलिए, धरातल पर ठंडा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने इन विशेषताओं के बारे में देख लिया IGNEOUS ROCKS की, आग्नेय चट्टानों की। प्राथमिक चट्टानें कहेंगी ठोस होती हैं, रवेदार होती हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, ज्वालामुखी से जो निकलने वाली ROCKS है इसी से बनती है, ठीक। और क्या इसकी विशेषता देखा था हमने, इसमें जीवाश्मों का अभाव होता है, ठीक है, संरचना या पारगम्यता कम होती है इसमें। चलिए अगले प्रकार के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, क्या अवसादी या परतदार चट्टानें, इसे कहते हैं SEDIMENTARY ROCKS, सेडी SEDIMENTARY ROCKS. बात क्लियर है? यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, SEDIMENTARY ROCKS, परतदार चट्टानें। देखिए नाम से स्पष्ट है क्या बात की जा रही है, परतदार चट्टानें। इस चट्टानों की जो सबसे बड़ी विशेषता होती है वो इसकी विशेषता ये होती है कि इसमें जीवाश्म मिलते हैं, इसमें जीवाश्म मिलते हैं। और जीवाश्म का मतलब जितने भी प्रकार के जैविक ईंधन हैं, फोसाइल्स हैं, वो कहाँ से मिलते हैं, SEDIMENTARY ROCKS से मिलते हैं। अब इसके बारे में हम और डिटेल में बात करेंगे, पहले हम समझ लेते हैं SEDIMENTARY ROCKS यानी परतदार चट्टानें बनती कैसी। देखिए ताप, दाब आदि के प्रभाव से चट्टानों का टूट फूटकर चूर्ण बनना और एकत्र होकर परतों के रूप में जमते जाने से अवसादी या परतदार चट्टानों का निर्माण होता है। अब टूटेंगी कौन सी चट्टानें, आप समझिएगा, ये जो आग्नेय हैं, ये जो आग्नेय चट्टानें होती हैं ये इतनी हार्ड होती हैं कि इस पे टेम्परेचर, टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी, जलवाष्प इत्यादि का बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं बनता है। लेकिन लगातार इसका अगर प्रकोप इस पे है, लगातार इसका इस पे प्रभाव पड़ रहा है, ऐसी कंडीशन में टूटेंगी। टूटेंगी क्या होगा, जैसे टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी यानी जो भौतिक और रासायनिक कारक इस पर पड़ रहे हैं, इसकी वजह से चट्टानें क्या होंगी, टूटेंगी। जब टूटेंगी, चूंकि बहुत हार्ड मटेरियल ये, तो बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं टूटेंगी। और टूटने के बाद, जैसे ये कोई चट्टान है, टूटने के बाद यहाँ पर चीजें ऐसे बारीक कणों के रूप में यहाँ पर पड़ी, किसी बाह्य कारण से, किसी बाह्य प्रक्रम से, चाहे वो जल हुआ, चाहे वायु हुआ, या किसी और भौतिक गतिविधि से, अगर यही चट्टान है, देखिए यहाँ पर जो पड़ी है उसे क्या कहेंगे, अपक्षय। और किसी बाह्य प्रक्रम से ये यहाँ से लाकर इसी जगह मान लीजिए डिपॉजिट कर दी गई, निक्षेपित कर दी गई, इसी को क्या कहेंगे, अपरदन। अब यहाँ पर निक्षेपित होगी, चूंकि बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं है, यह धीरे धीरे आके यहाँ पर निक्षेपित हो रही है। निक्षेपित होने में हजारों वर्ष लग जाते हैं, हजारों लाखों वर्ष लग जाते हैं। ऐसी कंडीशन में यहाँ पे परतों का निर्माण होता है, धीरे धीरे एक परतों के रूप में यहाँ पे बनना शुरू हो गई, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं? परतदार चट्टान। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आपने मिट्टी को खोदते हुए देखा होगा, मिट्टी को खोदते हुए देखा होगा, यानी किसी गड्ढे को बनाया जा रहा बड़ा, आपने देखा होगा कि कुछ गहराई तक जब खोदा गया, यानी इसकी खुदाई कुछ गहराई तक हुई, कुछ अलग प्रकार की मिट्टी मिली। लेकिन जैसे थोड़ी सी नीचे जाएंगे कुछ अलग प्रकार की मिट्टी मिलेगी, कहीं पर कंकड़ पत्थर ज्यादा मिलेंगे, कहीं पर काले रंग की मिलेगी, कहीं पीले रंग की मिलेगी, ठीक है। कोई ऐसे मिट्टी मिलेगी वो लगता है एकदम अजीब है, तो ये क्यों है ऐसा? यह एक प्रकार की परतों परतों के रूप में ऐसे निक्षेपित होती हुई चीजें, ठीक है। इसी प्रकार से बनती है क्या? परतदार चट्टानें या अवसादी चट्टानें। अवसादी क्यों कहती हैं, क्यों कही जाती हैं? क्योंकि यह अवसादों के निक्षेपण से बनी है। परतदार क्यों कही जाती है? क्योंकि यह धीरे धीरे परतों के रूप में बनी होती है, इसलिए इनको इस नामों से जानते हैं। आइए इसकी विशेषताओं के बारे में समझते हैं। इसकी कुछ विशेषताएं, पहली विशेषता की चर्चा बार बार कर ही दिया गया, ये परतदार चट्टानें होती हैं। अब ये परतदार चट्टानें होती हैं तो क्यों होती हैं, इसके बारे में तो आप जान ही रहे, परतदार क्यों होती हैं, ठीक है। दूसरा, इनमें जीवाश्म, जीवाश्म ईंधन पाए जाते हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जीवाश्म ईंधन इसमें पाए जाते हैं, ठीक। जितने भी ईंधन मिल रहे हैं, चाहे वो कोयला हो, पेट्रोलियम हो इत्यादि, ये सब कहाँ से मिलते हैं? ये अवसादी चट्टानों से ही मिलते हैं, ठीक। अवसादी चट्टानों में ही इनका भंडारण होता है। आगे आप आर्थिक भूगोल में इसको और विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे, पर यहाँ पे यहाँ पे जानते रहिए ये मिलते कैसे। ये मुलायम होती है, देखिए मुलायम होती है ये कह देने से ये नहीं है कि एकदम मुलायम ही होती है। ये मुलायम होती है किसकी तुलना में? जो आग्नेय चट्टानें आपने पढ़ा था। आग्नेय चट्टानें क्या है? कठोर होती है। जब आग्नेय चट्टानें कठोर होती है उसकी तुलना में देखेंगे चट्टानें मुलायम होती है, अपेक्षाकृत मुलायम होती है। ये रवेदार नहीं होती है, रवेदार नहीं होती है। इसके पीछे का कारण आप समझ सकते हैं। देखिए चट्टानें रवेदार तब होती है जब ज्यादा टेम्परेचर से, ज्यादा तापमान से वो ठंडा हो रही है, वह एकाएक ठंडा हो रही है कि धीरे धीरे ठंडा हो रही है। यहाँ पर तापमान की वजह से ये ठंडी नहीं हो रही है, बल्कि तापमान के प्रभाव से चट्टानें जो टूट रही हैं, टूटने के बाद कहीं निक्षेपित होकर क्या बना रही हैं? अवसादी चट्टानें, SEDIMENTARY ROCKS. जब इस प्रकार से ये बन रही हैं, तो कहने का मतलब यहाँ पर पोरोसिटी यानी संरंध्रता और पारगम्यता अधिक होती है। अब जाहिर सी बात है, जब संरंध्रता या पारगम्यता अधिक होगी, ऐसे में जल का रिसाव ज्यादा होगा, ठीक। किसकी तुलना में? IGNEOUS ROCKS की, आग्नेय चट्टानों की। यानी जब इसमें पोरोसिटी ज्यादा होगी, संरंध्रता ज्यादा होगी, तो यहाँ पे जल का जो रिसाव होगा अपेक्षाकृत ज्यादा होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये इतनी विशेषताएं थी महत्वपूर्ण, इसको आप समझते रहिएगा, जानते रहिएगा। इससे संबंधित कई सारे प्रश्न बनते हैं, जैसे ये पूछ लिया गया, निम्नलिखित में से किस चट्टानों में जीवाश्म पाया जाता है या नहीं पाया जाता है, तो आप जानते हैं किसमें पाया जाता है, किसमें नहीं पाया जाता है। कथन एवं कारण वाले क्वेश्चन में इस प्रकार से पूछा जा सकता है, जैसे कथन दे दिया गया, अवसादी चट्टानें परतदार चट्टानें होती हैं, बात सही है। अब परतदार चट्टानें क्यों होती है, इसका कारण दे दिया जा सकता है। ये कई चरणों में आग्नेय चट्टानों के टूटने फूटने के कारण बनी होती है, बिल्कुल बात सही है, कथन कारण दोनों सही है, आप जानते रहिएगा तो इससे कर लेंगे आसानी से। जैसे ये पॉइंट यहाँ पे उठा लिया गया आ, कि परतदार चट्टानें यानी अवसादी चट्टानें रवेदार होती हैं, आपको समझना है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। परतदार चट्टानें रवेदार होती हैं, भाई सही नहीं है, परतदार चट्टानें क्या रवेदार नहीं होती, आपको याद रखना परतदार चट्टानें या अवसादी चट्टानें रवेदार नहीं होती। तो एक एक पॉइंट को आप कॉन्सेप्ट के रूप में दिमाग में बैठा रहिएगा। हमने इग्नियस की बात किया, क्या होती थी वहां पे? रवेदार, कठोर, जीवाश्म रहित। मुख्य बात यही थी, कठोर थी, जीवाश्म रहित था और क्या थे? रवेदार था। ठीक, यहाँ पे इसकी अगर हम विशेषता की बात करें, ये चट्टानें क्या है? परतदार है, रवे नहीं होते इसमें, मुलायम होती है उसकी तुलना में। ये तीन महत्वपूर्ण पार्ट है। और चौथा क्या है? इसमें जीवाश्म मिलता है। ठीक, ऐसे बढ़ते हैं अगले के बारे में। अगले जो चट्टान है आपके तीसरा नंबर, क्या नाम है इसका? रूपांतरित चट्टानें या कायांतरित चट्टानें, या कायांतरित चट्टानें, या कायांतरित चट्टानें। इसे इंग्लिश में कहते हैं क्या? Metamorphose, metamorphose rocks. आप समझिएगा, मेटामॉर्फोज को आप ऐसे समझिएगा कि जैसे आप कई दोस्त मिलकर तैयारी कर रहे थे एक साथ, ठीक, आपके रूम पार्टनर का हो गया और आप किसी कारण से रह गए। हमने क्या कहा कि आप कई साथी मिलकर तैयारी कर रहे थे साथ में, आप किसी कारण, आपके पार्टनर का किसी कारण से हो गया, आप रह गए। किसी दिन मुलाकात मार्केट में आपको हुई और आपको वो नहीं पहचाना, नहीं पहचाना, जबकि पहचाना चाहिए था, आपके साथ रह के तैयारी किया था। नहीं पहचानने का मतलब वो पूरी तरह से बदल गया, मतलब मेटामॉर्फोज हो गया, कायांतरित हो गया, रूपांतरित हो गया। बात समझ गए? इसे कैसे कहेंगे? इसी को कहेंगे वो कायांतरित हो गया, रूपांतरित हो गया या मेटामॉर्फोज हो गया। आप डेली रूटीन के लाइफ से ऐसे जोड़ सकते हो उसको, समझिएगा। कहने का मतलब यहाँ पे जो चट्टाने जितने भी बन रही, वो आग्नेय पहला था, आग्नेय था, आग्नेय के बाद आपने पढ़ा क्या? अवसादी, अवसादी के बाद आप पढ़ रहे हैं क्या? रूपांतरित। आप ध्यान दीजिएगा, ये जो आग्नेय है इसे प्राइमरी ऐसे नहीं कहा गया। प्राइमरी कहने का उद्देश्य यही है, सबसे पहले इसका निर्माण हुआ और इसी से बना क्या? अवसादी, और अवसादी से क्या बनेगा? रूपांतरित। देखिए, आग्नेय से अवसादी भी बन सकता है या आग्नेय से डायरेक्ट रूपांतरित भी बन सकता है। अभी हम इस चीज को और भी स्पष्ट करेंगे और क्लियर करेंगे अगले दो चार मिनट में। पहले इसके बारे में थोड़ा सा हम समझ लेते हैं।
देखिए, जब पहले से मौजूद चट्टानों पर अति उच्च दाब, अति उच्च दाब, ताप, दाब, आर्द्रता, जल आदि के प्रभाव से इसके रंग यानी कलर, संगठन यानी कंपोजिशन, गठन यानी टेक्सचर, डेंसिटी घनत्व, कठोरता यानी हार्डनेस आदि में परिवर्तन हो जाता है तो कायांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। बात को खूब ध्यान से समझना है। पहले से मौजूद चट्टानों में, यहाँ पर पहले से मौजूद कहने का आशय यह है कि वह आग्नेय भी हो सकती है और अवसादी भी। भाई आपने दो के बारे में पढ़ लिया है, आग्नेय के बारे में पढ़ा है, दूसरा अवसादी के बारे में पढ़ा है। रूपांतरित में यही कहा जा रहा है कि पहले से मौजूद चट्टानों में किसके प्रभाव से अति उच्च ताप, दाब यानी हाई टेम्परेचर, हाई डेंसिटी, इसके बाद क्या है ह्यूमिडिटी और जल के प्रभाव से, जल इत्यादि के प्रभाव से यदि उस चट्टान के रंग में, उस चट्टान की कठोरता में, उस चट्टान के घनत्व में या उस चट्टान के संगठन में, संगठन का मतलब कंपोजिशन, या उस चट्टान के टेक्सचर में यानी जो गठन है उसका, जो बांधे रखे हैं कड़े एक दूसरे को, इसमें परिवर्तन होता है तो बनता है रूपांतरित या कायांतरित चट्टान यानी metamorphose ROCKS. ठीक, आइए इसकी विशेषता के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। देखिए, आप जानते हैं कि आग्नेय चट्टानें प्राथमिक चट्टानें हैं। आग्नेय और अवसादी दोनों से बनता है। अभी हमने पहले ही बात किया था, पहले से मौजूद का मतलब पहले से मौजूद होगा या तो आग्नेय या तो अवसादी। इस पे जब high temperature, high density, water vapour, humidity इत्यादि का जो इतना इफेक्ट पड़ेगा, उसका पूरा संरचना ही बदल जाए। संरचना का मतलब उसका रंग बदल जाए, उसका संगठन बदल जाए, उसका गठन बदल जाए, उसकी घनत्व बदल जाए, उसकी जो कठोरता है वो चेंज हो जाए, यानी उसके सारे गुण बदल जा रहे हैं, उसी को क्या कहेंगे, metamorphose ROCKS यानी कायांतरित या रूपांतरित चट्टान। ठीक, यहाँ पे कठोरता एवं दृढ़ता सर्वाधिक होती है। अभी आगे हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। इसमें जीवाश्मों का अभाव होता है। अब हम बात कर लेते हैं आपकी परीक्षा का। देखिए, यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं किसके बारे में, metamorphose ROCKS के बारे में। ठीक है, metamorphose ROCKS के बारे में यहाँ पे आपको दो तीन पॉइंट देखने को मिला। पहला, यह आग्नेय और अवसादी दोनों से बनता है। जी बिल्कुल बात सही है। इसके अलावा क्या पढ़ा आपने, इसके अलावा इसकी हार्डनेस ज्यादा होती है, कठोरता अधिक होती है, किसकी तुलना में, जो पीछे आपने पढ़ा। इसके अलावा इसमें जीवाश्म का अभाव होता है। अब आपको दिमाग में रखना है, जीवाश्म सिर्फ और सिर्फ एक प्रकार की चट्टान में मिल रहा था, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था अवसादी या SEDIMENTARY ROCKS. ठीक, अवसादी या SEDIMENTARY ROCKS. तो ये रहा रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों के बारे में। I think आपको ये बात समझ में आई होगी और पसंद भी आई होगी। ठीक है, चलिए थोड़ा सा एक बात और आपको बता दे रहे हैं, ये जो चट्टानों के जो बनने का आ, क्रम है, चलिए यहाँ देख लिया, थोड़ा सा एग्जाम्पल पहले हम देख लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। यहाँ पर आपने पढ़ा कायांतरित चट्टाने के बारे में, रूपांतरित के बारे में, इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं कैसे है। देखिए बेसाल्ट है, आप जानते हैं ये बेसाल्ट क्या है, ये IGNEOUS ROCKS है। ये जब रूपांतरित होता है किसमें होता है, एम्फीबोल में। ये चीजें पूछी जाती है, मैच करने को कभी-कभी देता है, कभी-कभी मैच करने को नहीं, सीधे सीधे एक लाइन दे देगा। तो बेसाल्ट किसमें कन्वर्ट होता है, एम्फीबोलाइट में, ठीक है। ग्रेनाइट है यहाँ पे, ग्रेनाइट किसमें बदलता है, नीस में। गैब्रो है, गैब्रो किसमें बदलता है, सर्पेंटाइन में। आप देखेंगे जैसे अगर हम कह दें यह इग्नियस रॉक है, क्या यह IGNEOUS ROCKS है, यहाँ पे कह दें यह सेडिमेंट्री रॉक है, और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कह दें metamorphose ROCKS. यहाँ पे आप देखेंगे इसकी संरचना इस प्रकार से होती है कि IGNEOUS ROCKS बन जाएगा किसमें, सेडिमेंट्री में, ठीक है, और सेडिमेंट्री में बन जाएगा, और ये ऐसा संरचना इसका होता है। मतलब चार सभी को आप ऐसे दिखा सकते हैं। कहने का मतलब ये साइक्लिक क्रम में ये चीजें बनती रहती है, ठीक। अब आपके मन में आ रहा होगा सेडिमेंट्री इग्नियस कैसे बनेगा, आप समझ रहे हैं, वही प्लेट सबडक्शन आपने पढ़ा है ना, फिर प्लेट सबडक्ट होकर नीचे जाएगी, फिर पिघलेगी, फिर ऊपर आएगी, ये क्रम चलता रहता है। इग्नियस कभी सेडिमेंट्री बन रही है, सेडिमेंट्री क्या बन रही है, मेटामॉर्फोज बन रही है, मेटामॉर्फोज फिर इग्नियस बन सकती है, या इग्नियस सीधे डायरेक्ट ही मेटामॉर्फोज बन सकती है, या सेडिमेंट्री बन सकती है, ये चीजें आप जान रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख रहे हैं, आगे देखेंगे कोल को। देखिए कोयला की बात करें, कोयला कैसा है, ये सेडिमेंट्री है, आप जानते हैं कोयला कहाँ मिलता है, अवसादी चट्टानों में। क्यों मिलता है, क्योंकि हमने कहा कि जितने भी जीवाश्म मिलते हैं वो कहाँ पर मिलते हैं, अवसादी चट्टानों में। और कोयला एक जीवाश्म ईंधन है, जीवाश्म ईंधन है कहाँ मिलेगा, अवसादी चट्टानों में। और अवसादी चट्टान जब मेटामॉर्फोज होगा यानी रूपांतरित होगा तो किसमें बदलेगा, वह ग्रेफाइट में बदल जाएगा, ठीक है। हीरा भी यहाँ पे बन सकता है कोयले से, किस प्रक्रिया के द्वारा, अति उच्च ताप यानी हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर के थ्रू, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे लाइमस्टोन से बनता है क्या, मार्बल। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं लाइमस्टोन का, यहाँ पे क्या बनेगा, मार्बल। और ये जो मार्बल बनेगा वो कैसा होगा, व्हाइट मार्बल। इन चीजों को आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा या लिख लीजिएगा, आपको याद करना पड़ेगा। सैंडस्टोन यानी बालुका पत्थर से क्या मिलता है, क्वार्टजाइट, ठीक, क्वार्टजाइट। यहाँ पे कुछ लोग को लग रहा होगा इंग्लिश में ही नाम लिखा गया, क्योंकि हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, इसलिए हमने इंग्लिश नाम को पिक किया। बहुत कठिन नाम नहीं, आप याद कर सकते हैं आसानी से। चलिए आगे देखते हैं, आगे कुछ का नाम दिया गया डोलोमाइट। आपने देखा था यहाँ पर, यहाँ पे एक चीज देखा था पिछले स्लाइड में कि यहाँ पर मार्बल बन रहा है, किससे, लाइम स्टोन से बन रहा था मार्बल, और ये कौन सा मार्बल था? व्हाइट मार्बल। अगर ब्लैक मार्बल की बात करें, वो ब्लैक मार्बल किससे बनता है? डोलोमाइट से, ठीक है, ब्लैक मार्बल। सेल से क्या बनता है? स्लेट। स्लेट से क्या बनता है? फिलाइट, और फिलाइट से बनता है सिस्ट। अगर ये देखेंगे, ये एग्जाम्पल है किसका? metamorphos rocks का। कहने का मतलब मेटामार्फोज होकर सेल बनता है किसमें? स्लेट में। स्लेट फिर से बनता है किसमें? फिलाइट में। फिलाइट किससे बन रहा है? सिस्ट में। ये चक्र चलता रहता है, इस चीज को आपको याद रखना पड़ेगा। महत्वपूर्ण क्या है? गैब्रो खूब पूछता है, गैब्रो से क्या बनता है? सर्पेंटाइन। ग्रेनाइट से क्या बनता है? नीस, ठीक है। बेसाल्ट से क्या बनता है? फिलाइट से क्या बनता है? स्लेट से क्या बनता है? सिस्ट क्या बनता है? ये सारी चीजें आपको रट लेना। रटना तो ऐसे आ, कोई बात नहीं, आप तीन पार्टों में बांट के पढ़ सकते हैं। यहाँ मेटामार्फोस था, यहाँ पे देखा था आपने ये सेडिमेंट्री थे, और ये क्या है? बेसाल्टिक। तो इस प्रकार से इन चीजों को आप याद रख सकते हैं। आई होप आपको बढ़िया लगा होगा, चीजें समझ में आई होंगी। कैसा लगा आप वीडियो को, वीडियो के बारे में एक दो लाइन जरूर लिखा करिए, कमेंट बॉक्स में जरूर बताया करिए। कुछ चीजें आपको और जाननी है, RO ARO का नोटिफिकेशन आ गया, PCS का भी बहुत जल्दी है आ जाएगा, तो आप तैयारी जम के करते रहिए। हमसे जो हो रहा हम आपको बेहतर देने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत जल्दी कुछ नई अनाउंसमेंट है आपके लिए, आई होप कल वाले दिन में मिल सकती है, और आप उस नोटिस को ध्यान से इंतजार करिएगा। आपके लिए कुछ विशेष तोहफे हैं, क्या है हम पहले से अनाउंस नहीं कर रहे हैं, अनाउंस उसी दिन करेंगे, आपको एक सरप्राइज रहेगा। बस अभी आपको ये करना है, वीडियो को लाइक करना है और बहुत से लोगों को शेयर करना है, क्योंकि नोटिफिकेशन आ गया है, बहुत ज़्यादा दिन एग्जाम का नहीं बचा है, और ये लाभ बहुत ज़्यादा लोगों को मिलना चाहिए जो पेड नहीं कर सकते हैं। फ्री की क्लासेज हैं, आप लेते रहिए और उसका लाभ उठाइए, उसका सदुपयोग करिए। चलिए आज के वीडियो को यहीं ओवर करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को देखने के लिए। जय हिंद।